वीके नियूज उत्तरपरदेश उत्तराखंड सचका सार्थी कब लगाम लगेगी इन जिहादियों की हरकतों पर कब तक लगाम लग पाएगा धूक जिहाद का बीडियो लगातार वारल होते रहते हैं जिसमें कुछ जिहादी होटल में रोटियों में धूक लगाकर हिंदू को देते हूँ नजर आते हैं और इन जिहादियों का पुलिस भी करती हैं लेकिन कुछ जहादी हैं वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं और लगातार योगी पुलिस को खुली चिनोती देते हैं यूपी के गाजेबास से थूख लगाकर रोटी सेखने का बीडियो एक वार्फिट से वारल हो रहा है आपको बता दें वारल बीडियो में ये दावा किया जा रहा है कि एक यूबख थूख लगाकर रोटी को तंदूर में सेखते हुए नजर आ रहा है मामला सामने आने के बाद हिंदू संगटन के पदाधिकारियों के शकायत पर पुलिस ने बीडियो में नजर आने वाले यूबक को गरफतार कर लिया है आपको बता दे पुलिस आरोपी से पूछताच भी कर रही है वहीं इस कटना को लेकर सोशल मीडिया में भी उबाल देखने को मिलाया लगातार यहाँ पर हिंदू संगटन के लोग उसको गालिया दे रहे हैं और लगाता टिपडिया भी कर रहे हैं इसे लेकर लोग एक खास पर निशाना भी साध रहे हैं सगाई समारो में नान बनाने के लिए मस्जित के सादाव को बुलाया गया था आरोपी नान बनाते हुए उस पर थूक लगा रहा था उसको थूक लगाते हुए किसी ने देख लिया और यह बात हिंदू संगटन को पता चल गई जिसके बाद वहाँ पर हडकंप मच जाता है उन्होंने थूख लगाते हुए शादाव का बीडियो बना लिया इसके बाद आरूपी को पकड़ लिया है और पुलिस के अबाले कर दिया है जानकारी फैलते ही समारों में अफरा तफरी मच गई सूचना पर पहुंची पुलिस ने सादाव को गरफतार कर लिया है और लगातार उससे पूश्टाच भी की जा रही है आरूपी ने पूश्टाच में थूख लगाकर रोटी बनाने की बात को सुईकर किया है उसने पुलिस को यह भी बताया कि वैस सालों से इस काम को करता रह है वहीं इस कटना के बाद से अलाके में हड़कम मचा हुआ है लोगों में गुष्सा देखने को मिल रहा है लोग आरोपी के खिलाफ रासुका के तेहत कारवाई करने की मांग कर रहे हैं तो देखा आपने किस तरीके से यह जिहादी हिंदूों के धर्म को नश्ट करने का प् और आप देख रहे हैं देश का पहला 24x7 डिजितल न्यूस चानल वीके न्यूस राश्ट्र के नाव